हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने चैनल the AVZ ACADEMY में। प्यारे बच्चों, अगर आप किसी सिलाई सेंटर से सिलाई सीख रहे हैं और वहां अगर आप लोगों को कहा गया है कि आपको एक प्रैक्टिकल फाइल तैयार करनी है, टेंशन में थे कि आप अपनी प्रैक्टिकल फाइल सिलाई की कैसे तैयार करेंगे, तो आज मैं आप लोगों के लिए ये वीडियो बनाकर लाया हूं जिसको देखकर आप अपनी प्रैक्टिकल फाइल तैयार कर पाएंगे। और साथ ही साथ मैं आप लोगों को इसका पीडीएफ भी प्रोवाइड करवाऊंगा ताकि आप लोग जो है उसको देखकर इस तरह की एक प्रैक्टिकल फाइल तैयार कर सकें। अगर आप किसी कॉलेज में हैं, स्कूल में हैं या फिर किसी सिलाई सेंटर में हैं, प्रैक्टिकल फाइल की अगर आपकी प्रॉब्लम है तो वो आज इस वीडियो को देखने के बाद दूर हो जाएगी। तो आइए मैं आप लोगों को बताता हूं कि आप लोगों को अपनी प्रैक्टिकल फाइल कैसे तैयार करनी है। यहां पर आप देख पाएंगे ये इस तरह का जो है फ्रंट पेज तैयार किया गया है। काफ़ी सिंपल फ्रंट पेज बनाया गया है बच्चे द्वारा, ताकि जो है ये पता चल जाए कि ये एक सिलाई की जो है प्रैक्टिकल फाइल है। और यहाँ पर इस तरह का जो है एक चित्र बनाया गया है, पेंसिल से ड्रॉ किया गया है। आप भी जो है इस तरह का जो है बहुत सुंदर सा एक लेडीज़ का चित्र बना सकते हैं या फिर ऑनलाइन डाउनलोड करके यहाँ पर पेस्ट भी कर सकते हैं। मेरी तरफ से आप लोगों को सजेशन ये रहेगा कि आप खुद से बनाएं, एक दो पिक्चर यहाँ पर बना देंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। बच्चे ने बिल्कुल सिंपल फाइल बनाई है और यहाँ पर आप देख पाएंगे जिस भी टॉपिक पर बनाया है वो टॉपिक यहाँ पर मेंशन कर दिया गया है। जैसे किसी स्कूल, कॉलेज या फिर किसी सिलाई सेंटर पर सब्जेक्ट का कोड होता है तो यहाँ पर बच्चे ने मेंशन कर दिया है कोड ड्रेस मेकिंग, जिसका पेपर कोड 606 है, वो भी बना सकते हैं। कटिंग टेलरिंग 705 या फिर आपका जो सेंटर है उसका जो भी कोड है, सब्जेक्ट कोड, वो डाल सकते हैं। या फिर आप जो है डायरेक्टली ड्रेस मेकिंग करके जो है आप इसको टाइटल दे सकते हैं। यहाँ इस तरह से आप जो है मेंशन कर दें। अंदर की तरफ जब जाएंगे तो यहाँ पर आपको फोटो चिपकानी है। जो भी सेंटर है उसका आप नाम लिख देंगे, जिस भी सेंटर पर आप सिलाई सीख रहे हैं या फिर जिस भी सेंटर पर आपको ये सबमिट करना है। ये फाइल क्योंकि the AVZ ACADEMY के बच्चे द्वारा बनाई गई है तो उन्होंने हमारे चैनल का नाम ही लिख दिया है। उसके बाद आप यहाँ पर देख पाएंगे छः कली का पेटीकोट बनाया है, तो ये रहा उसका सैंपल। छोटा सा सैंपल यहाँ पर बनाकर, ये ओरिजिनल कपड़े का है। आप देख पाएंगे किसी भी तरह का कोई पिक्चर का यूज़ नहीं किया गया है, तो आप भी जो है बनाकर इसको पेस्ट कर सकते हैं। इसके अंदर क्या-क्या चीज़ें मेंशन की गई है, यानी कि इसे कैसे तैयार किया जाएगा, उसका मेज़रमेंट यहाँ पर शो किया गया है। मैं आपको जूम करके दिखा रहा हूँ, ये देखिए वैसे अगर आप लोगों को राइटिंग समझ में नहीं आ रही या फिर आपको ये दिक्कत हो रही है देखने में, तो आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, इसका पीडीएफ आप लोगों को मिल जाएगा। मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अपने व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक दिया है, आप वहां से इसको जो है डाउनलोड कर सकते हैं, या फिर आप मुझे मेरे व्हाट्सएप नंबर 7678696142 पर भी व्हाट्सएप मैसेज करके इसका जो है पीडीएफ ले सकते हैं। कंटेंट मैं आपको दे दूंगा कंप्यूटर टाइपिंग में, ताकि आपको देखकर लिखने में किसी तरह की कोई दिक्कत ना हो। यह आपका प्रैक्टिकल वन था। ये देखिए प्रैक्टिकल टू सिंपल सूट, और यहाँ पर बच्चे ने सिंपल सूट तैयार कर दिया है। ये भी ओरिजिनल है, आप देख पाएंगे। छोटा सा बनाकर यहाँ पर पेस्ट कर दिया गया है और इसे कैसे तैयार किया गया है इसका मेजरमेंट आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो इस तरीके से आपको बनाना है सादा ब्लाउज़। यहाँ पर ब्लाउज़ बनाकर दिया गया है, देख पाएंगे आप। सिलाई सेंटर पर इस तरह की फाइलें बहुत जमा होती हैं, बहुत ज़्यादा बनवाई जाती हैं। आजकल तो Nios ओपन बोर्ड के अंदर भी इस तरह का जो है फाइल सबमिट हो रहा है और जो भी स्टेट बोर्ड है वहाँ पर भी इस तरह की फाइलें बनाई जाती हैं। ये देखिए ये क्या बनाया था, एक बार देख लेते हैं। छोटी बच्ची का डोरी वाला फ्रॉक, तो यहाँ पर देखेंगे ये रही डोरी और ये रहा फ्रॉक, है ना, डोरी वाला फ्रॉक बन गया। ये देखिए चार कली का पेटीकोट, पीछे जो हमने दिखाया था वो छः कली का था, ये चार कली का है। उसके बाद प्रैक्टिकल सेवन, ये देखिए पैंट प्लाजा बहुत अच्छा बनाया है, सुंदर बनाया है, ओरिजिनल है, बस पहन नहीं सकते, छोटा है। धोती सलवार, बहुत सुंदर धोती लग रही है ये। और उसके बाद ये देखिए, तो इस तरह से जो है प्रैक्टिकल बनाई गई है। आप भी ये प्रैक्टिकल फाइल तैयार कर सकते हैं। अगर आपको ये सारा कंटेंट चाहिए, ये वाला जो इसके अंदर लिखा हुआ है पीडीएफ के अंदर, ताकि आप भी अपनी फ़ाइल देखकर बना सकें, तो मुझे व्हाट्सअप मैसेज कर दें या फिर आप हमारे व्हाट्सअप ग्रुप को ज्वाइन कर लें। टेलीग्राम, इंस्टाग्राम का भी लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। तो उम्मीद करता हूँ ये फाइल आपको जो है बहुत अच्छी लगी होगी। आप जो है इसे अच्छे से बनाकर ज़रूर सबमिट कर देंगे और अगर किसी तरह की कोई दिक्कत आती है तो आप मुझे मेरे व्हाट्सएप नंबर पर कांटेक्ट ज़रूर करें। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें उन तमाम दोस्तों के साथ जिनका आप भला करना चाहते हैं। फिलहाल आज की वीडियो में इतना ही। Thank you for watching my video.